Dosto namskar, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। और आज दोस्तों जो अपना टॉपिक है वह है गुप्तकालीन सभ्यता एवं संस्कृति पर आधारित प्रश्न। दोस्तों ये class UP triple S C, UP PET या SSC CGL, PCS, civil services, PGT, TGT, supertet सभी के लिए दोस्तों इम्पोर्टेंट है। तो आइए डियर स्टूडेंट्स अब स्टार्ट करते हैं। आज का जो टॉपिक है वह है दोस्तों गुप्तकालीन सभ्यता एवं संस्कृति पर आधारित प्रश्न। पहला प्रश्न आपके सामने है, एरण अभिलेख का संबंध किस शासक से है? तो आपको बताना है दोस्तों, ऑप्शन आपके सामने चार दिए गए हैं। क्या दिए गए हैं दोस्तों? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। देखिए चारों ऑप्शन पढ़ते हैं क्या है। फर्स्ट ऑप्शन है ब्रह्मपुत्र, सेकंड ऑप्शन है चंद्रगुप्त फर्स्ट, थर्ड ऑप्शन है चंद्रगुप्त द्वितीय और फोर्थ ऑप्शन है भानुगुप्त। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भानुगुप्त। क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका एग्जैक्ट आंसर आ रहा है जो सामने, वह आ रहा है दोस्तों भानुगुप्त। देखिए एरण नामक ऐतिहासिक स्थान मध्य प्रदेश के सागर जिले में स्थित है। प्राचीन सिक्कों पर इसका नाम एरिकिण लिखा है। एरण से एक अन्य अभिलेख भी प्राप्त हुआ था जो लगभग 510 ईस्वी का माना जा रहा है। इसे भानुगुप्त का अभिलेख कहते हैं। यह अभिलेख भानुगुप्त के मंत्री गोपराज के बारे में है। माना यह जाता है कि भानुगुप्त के मंत्री गोपराज उनके साथ युद्ध लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त हुए थे, अर्थात युद्ध भूमि में ही वो शहीद हो गए थे, जिससे गोपराज की पत्नी सती हो गई थी। इसी वजह से इस अभिलेख को एरण का सती अभिलेख भी कहा जाता है। आपके सामने दोस्तों अब प्रश्न है दो नंबर। क्या है? दो नंबर है धन्वंतरी थे, अर्थात धन्वंतरी कौन थे? यह प्रश्न है आपके अपने सामने। ऑप्शन फर्स्ट है चंद्रगुप्त मौर्य के विख्यात जनरल थे। सेकंड ऑप्शन है चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के राज दरबार के नौ रत्न में से एक जो कि प्रसिद्ध चिकित्सक थे। थर्ड ऑप्शन है हर्ष के समय के प्रसिद्ध नाटककार। फोर्थ ऑप्शन है अशोक के राज दरबार में संगीतज्ञ। तो इनका करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का डियर स्टूडेंट्स, वो हो जाएगा ऑप्शन सेकेंड, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के राज दरबार के नौ रत्न में से एक जो कि प्रसिद्ध चिकित्सक थे। कौन थे? प्रसिद्ध चिकित्सक थे।
दोस्तों देखो, आपको बता दें, धन्वंतरी चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के राज दरबार के नवरत्न में से एक थे, जो कि चिकित्सा से संबंध थे या एक डॉक्टर थे। विक्रमादित्य के साथ उनके नौ रत्नों को जानने की जिज्ञासा सहज स्वाभाविक है। सम्राट विक्रमादित्य के नौ रत्नों के नाम धन्वंतरी, क्षपणक, अमर सिंह, शंकु, बेताल भट्ट, घटक, घट खरपर, कालिदास, वारह मिहिर, वारह मिहिर और वर रुचि कहे जाते हैं। देखो फिर से दोस्तों नाम सुन लें। धन्वंतरी थे, क्षपणक थे, अमर सिंह थे, शंकु, बेताल भट्ट, घट खरपर, कालिदास, वराह मिहिर और वर रुचि थे। इन नौ रत्नों में से उच्च कोटि के विद्वान, श्रेष्ठ कवि, गणित के प्रकांड विद्वान और विज्ञान के विशेषज्ञ आदि सम्मिलित थे। अर्थात इतने लोग थे। ठीक है, अब अपने पास जो प्रश्न है वह तीन नंबर है। देखेंगे क्या है तीन नंबर प्रश्न। गुप्त युग में भू राजस्व की दर थी, अर्थात कितनी दर थी? उपज का चौथा भाग, सेकंड ऑप्शन है उपज का छठा भाग, और थर्ड ऑप्शन है उपज का आठवां भाग, फोर्थ ऑप्शन है उपज का आधा भाग। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड, उपज का छठा भाग। गुप्त युगीन स्मृतियों के अनुसार राजा अपनी प्रजा के प्रति की गई सेवाओं के बदले में उपज का छठा भाग पाने का अधिकारी होगा। इसे भाग कहा जाता था, जो तत्कालीन राजस्व का मुख्य स्रोत था। इसके अतिरिक्त भोग, उद्रंगु, उपरिकर आदि कर भी गुप्त काल में लिया जाता था। प्रजा को यह सुविधा दी थी, सुविधा थी कि वे कर को नकद अथवा अनाज के रूप में चुका सकते हैं, या तो नगद दे दें या अनाज भी उसके बदले दे सकते हैं। अब अपने पास प्रश्न है चार नंबर, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, सती प्रथा का पहला उल्लेख कहाँ से मिलता है? भीतरगांव लेख से, विलसद स्तंभ लेख से, एरन अभिलेख से और भीतरी स्तंभ लेख से। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन, एरण अभिलेख से। देखिए, सती प्रथा का पहला अभिलेखी साक्ष्य 510 ईस्वी एरण अभिलेख में मिलता है। प्रथा का अंत अठारह ईस्वी के सत्रहवीं नियम के अनुसार विधवाओं को जीवित जिंदा जलाना अपराध घोषित कर दिया गया था। कब किया गया था? यह प्रथा का अंत अठारह में किया गया था, वो भी सत्रहवें नियम के अनुसार।
अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सती प्रथा पता है कि जब पति की डेथ हो जाती थी उस चिता पर जिंदा स्त्री को जलाया जाता था, इसी को सती प्रथा कहते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आपके सामने पांच नंबर, गुप्तकालीन पुस्तक नव नवनीत कम का संबंध है, अर्थात किससे संबंध है? खगोल शास्त्र से संबंध है, गणित से, चिकित्सा से या धातु विज्ञान से? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका थर्ड ऑप्शन, चिकित्सा से। देखिए, जो नवनीत कम आयुर्वेद का प्राचीन ग्रंथ है, यह संस्कृत प्राकृत में रचित है तथा लिपि गुप्त लिपि है। इसका रचनाकाल ईसा की चौथी शताब्दी संभावित है। इसकी प्रति पूर्वी तुर्किस्तान से प्राप्त हुई है, जो मध्य एशिया से चीन को जोड़ने वाले मार्ग पर स्थित है। भारत के बौद्ध भिक्षु इसी मार्ग से दूरस्थ प्रदेशों की यात्रा करते थे। अब अगला प्रश्न देखेंगे, आपके सामने है छह नंबर। देखिए क्या है दोस्तों छह नंबर, कौन सुमेलित नहीं है? इसमें बताना है कौन सुमेलित नहीं है। प्रयाग प्रशस्ति रवि कीर्ति, क्रात तर्जुनी किरातार्जुनीयम भारवी, दस कुमार चरित दंडिन और मृच्छकटिकम शूद्रक। तो आपको दोस्तों बता दें इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, प्रयाग प्रशस्ति रवि कीर्ति। देखिए दोस्तों, समुद्रगुप्त के दरबारी कवि हरिसेन ने, हरिसेन जिनको कहते हैं, हरिसेन ने अपने संरक्षक की सैनिक सफलताओं का जाज्वलमान विवरण प्रयाग प्रशस्ति में लिखा है। ठीक है दोस्तों, अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न। ये रहा सातवां नंबर। देखिए क्या है, उत्तर गुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुए, प्रसिद्ध हुआ वह था, कौन सा था? कांची, तक्षशिला, नालंदा, वल्लभी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा नालंदा। क्या हो जाएगा? नालंदा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों, नालंदा बिहार प्रांत की राजधानी पटना के दक्षिण से लगभग 40 मील की दूरी पर स्थित है। सर्वप्रथम यहाँ एक बौद्ध विहार की स्थापना गुप्त काल में करवाई गई। चीनी यात्री ह्वेनसांग लिखता है कि इसका संस्थापक शक्र आदित्य था, जिसने बौद्ध धर्म के त्रिरत्नों के प्रति महती श्रद्धा के कारण इसकी स्थापना करवाई थी। शक्रादित्य की पहचान कुमार गुप्त प्रथम से की जाती है, जिसकी सुप्रसिद्ध उपाधि महेंद्रादित्य थी।
पांचवी सदी से छठी सदी आते आते ये विश्वविद्यालय न केवल भारत अपितु अंतर्राष्ट्रीय जगत में भी प्रतिष्ठित हो गया। मौर्य और कुषाण काल गुप्त काल का पूर्ववर्ती काल है, जबकि पालों के समय में नालंदा अपने उत्कर्ष पर था, अर्थात टॉप पर था, सबसे फेमस था। अब आपके सामने प्रश्न है आठ नंबर, फाह्यान और हेनसांग ने के राज्यों को देखा था, कौन कौन से राज्यों को देखा था? बिल्कुल दोस्तों, फर्स्ट ऑप्शन है चंद्रगुप्त मौर्य एवं हर्ष क्रमशः, हर्ष एवं चंद्रगुप्त विक्रमादित्य क्रमशः सेकंड ऑप्शन था। थर्ड ऑप्शन देखते हैं, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य एवं कृष्णदेव राय क्रमशः, और फोर्थ ऑप्शन है चंद्रगुप्त विक्रमादित्य एवं हर्षवर्धन क्रमशः। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका फोर्थ ऑप्शन। क्या हो जाएगा दोस्तों? फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा चंद्रगुप्त विक्रमादित्य एवं हर्षवर्धन क्रमशः। देखिए, हेनसांग एक प्रसिद्ध चीनी बौद्ध भिक्षु था। वह हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। वह भारत में पंद्रह वर्षों तक रहा था। सबसे पहला प्रश्न कि जो हेनसांग है यह हर्षवर्धन के समय में आया था और पंद्रह वर्ष तक यह रहा था। फिर उसने अपनी पुस्तक सी यू की, पुस्तक का नाम क्या है? सी यू की में अपनी यात्रा तथा तत्कालीन भारत का विवरण दिया है। फाहियान एक चीनी यात्री था जो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में भारत आया था। वो तीन सौ निन्यानवे ईस्वी से लेकर 412 ईस्वी तक भारत में रहा। अब प्रश्न आपके सामने नौ नंबर है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना का युग है, अर्थात कौन सा युग, किस युग में इसकी स्थापना हुई थी? मौर्य, कुषाण, गुप्त, पाल। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन थर्ड, क्या हो जाएगा? गुप्त। देखिए, नालंदा बिहार प्रांत की राजधानी पटना के दक्षिण से लगभग 40 मील की दूरी पर स्थित है। सर्वप्रथम यहाँ एक बौद्ध विहार की स्थापना गुप्त काल में करवाई गई थी। किसके काल में? गुप्त काल में। चीनी यात्री हेनसांग लिखता है कि इसका संस्थापक शक्रादित्य था, जिसने बौद्ध धर्म के त्रिरत्नों के प्रति मैत्री श्रद्धा के कारण इसकी स्थापना उसने करवाई थी। हम्म किसने करवाई थी दोस्तों? शक्रादित्य, जिसने बौद्ध धर्म के त्रिरत्नों के प्रति महती श्रद्धा के कारण इसकी स्थापना करवाई थी। शक्रादित्य की पहचान कुमार गुप्त प्रथम से की जाती है, जिसकी सुप्रसिद्ध उपाधि महेंद्रादित्य थी। पांचवी सदी से छठी सदी आते आते यह विश्वविद्यालय न केवल भारत अपितु अंतर्राष्ट्रीय जगत में भी प्रतिष्ठित हो गया।
मौर्य और कुषाण काल गुप्त काल का पूर्ववर्ती काल है, जबकि पालों के समय में नालंदा क्या था? सबसे टॉप क्लास का एजुकेशन सेंटर था। अगला प्रश्न है दस नंबर, देखते हैं क्या है। यूरोपीय भाषा में अनुदित या अनुवादित प्रथम भारतीय ग्रंथ कौन सा है? ऑप्शन है भगवत गीता, सेकंड ऑप्शन है अभिज्ञान शाकुंतलम, थर्ड ऑप्शन है कुमार संभव, फोर्थ ऑप्शन है कामसूत्र। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड। क्या हो जाएगा? अभिज्ञान शाकुंतलम। देखिए, अभिज्ञान शाकुंतलम महाकवि कालिदास का विश्वविख्यात नाटक है। पहली चीज, शकुंतलम को किसने लिखा? अभिज्ञान शाकुंतलम को कालिदास ने, और ये एक बहुत ही फेमस ड्रामा अर्थात नाटक है जिसका अनुवाद प्रायः सभी विदेशी भाषाओं में हो चुका है। हम्म अब अपने पास है प्रश्न ग्यारह नंबर। वह प्रथम भारतीय विद्वान कौन था जिसने गणित को एक पृथक विषय के रूप में स्थापित किया है? ऑप्शन आपके सामने चार हैं, आर्यभट्ट, वराहमिहिर, ब्रह्मगुप्त, धन्वंतरी। तो इसका जो करेक्ट आंसर आ रहा है दोस्तों वह है आर्यभट्ट। क्या हो जाएगा? आर्यभट्ट हो जाएगा। देखिए, आर्यभट्ट का जो जीवन काल है चार सौ छिहत्तर से पाँच सौ पचास माना जाता है। प्राचीन भारत के एक महान ज्योतिषविद और गणितज्ञ थे। इन्होंने आर्यभट्टी ग्रंथ की रचना की जिसमें ज्योतिष शास्त्र के अनेक सिद्धांतों का प्रतिपादन इन्होंने किया है। अब अगला प्रश्न देखते हैं, वह है बारह नंबर, जैसा कि आपके सामने है। इसमें दोस्तों क्या करना है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से हमें मिलाना है। बिल्कुल मिलाएँगे दोस्तों। देखिए सूची फर्स्ट में है ए बी सी डी करके, ए में क्षेत्र भूमि, बी में वास्तु भूमि, सी में अपवृहत अप्रहत भूमि और डी में खिल भूमि। सूची सेकंड में आप देख पा रहे होंगे, फर्स्ट में कृषि योग्य भूमि, दो में निवास योग्य भूमि और थर्ड में जंगली भूमि और चौथे में है कृषि के लिए अनुपयुक्त भूमि। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए। चलिए अब आपको करके दिखाते हैं। देखिए दोस्तों इसमें क्या है, जो इसमें है आंसर, जो क्षेत्र भूमि है वह कृषि योग्य भूमि होती है, अर्थात आप कह सकते हैं जो क्षेत्र भूमि है वह कृषि योग्य भूमि है, वास्तु भूमि है वह निवास योग्य भूमि है। वास्तु के अनुसार लोग रहते हैं तो जो निवास योग्य भूमि होगी वह वास्तु भूमि होगी। अप्रहत भूमि यह जंगली भूमि होगी। कैसी होगी? यह दोस्तों जंगली भूमि होगी। खिल भूमि क्या होगी? कृषि के लिए अनुपयुक्त भूमि, अर्थात एक दो तीन चार, अर्थात दोनों क्या है, आमने सामने है, एकदम क्लियर है। अब आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं तेरह नंबर, जो कि आपके सामने है। देखिए क्या है दोस्तों, अजंता चित्रकारी का विषय वस्तु निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? जैन धर्म, बौद्ध धर्म, वैष्णव मत, शैव मत। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकेंड, बौद्ध धर्म। क्या हो जाएगा दोस्तों? बौद्ध धर्म इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों, जो दोस्तों अजंता की चित्रकारी है, गुप्तकालीन चित्रकला के सर्वोत्तम नमूने अजंता में प्राप्त हैं। उनकी विषय वस्तु थी पशु पक्षी, वृक्ष, फूल, मानव कृतियां और जातक कथाएं। क्या क्या विषय वस्तु थी? पशु पक्षी थे, वृक्ष थे, फूल थे, मानव कृतियां और जातक कथाएं थी। भित्ति चित्र छतों पर और पहाड़ी दीवारों पर बनाए जाते थे। गुफा नंबर नौ के चित्र में बौद्ध भिक्षुओं को स्तूप की ओर जाता हुआ दर्शाया गया है। गुफा नंबर नौ में नौ के अंतर्गत जो चित्र बना है उसमें बौद्ध भिक्षुओं को स्तूप की ओर जाता हुआ दर्शाया गया है। अब आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है चौदह नंबर। मेहरौली जो कि दिल्ली में है, स्थित लौह स्तंभ का निर्माण किस सदी में हुआ था? चतुर्थ सदी में, सप्तम सदी में, तृतीय सदी में या द्वितीय सदी में? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, चतुर्थ सदी में। देखिए, दिल्ली का लौह स्तंभ दिल्ली में कुतुब मीनार के निकट स्थित एक विशाल स्तंभ है। ये अपने आप में प्राचीन भारतीय धातु कर्म की पराकाष्ठा है। ये कथित रूप से राजा चंद्रगुप्त विक्रमादित्य से निर्माण कराया गया, किंतु कुछ विशेषज्ञों का यह मानना है कि इसके पहले निर्माण किया गया। संभवतः 912 ईस्वी ईसा पूर्व में इस स्तंभ की ऊंचाई लगभग सात मीटर है और पहले हिंदू व जैन मंदिर का एक भाग था। तेरहवीं सदी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने मंदिर को नष्ट करके कुतुब मीनार की स्थापना की। लौह स्तंभ में लोहे की मात्रा करीब अट्ठानवे परसेंट है और अभी तक जंग नहीं लगा है। अब आपके पास प्रश्न है, वह है पंद्रह नंबर। क्या है दोस्तों? पंद्रह नंबर है, देखते हैं क्या है। कुमार संभव महाकाव्य किस कवि ने लिखा है? बाणभट्ट, चंदबरदाई, हरिषेण और कालिदास। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कालिदास। क्या हो जाएगा? कालिदास इसका एग्जैक्ट आंसर दोस्तों हो जाएगा। देखिए, कुमार संभव महाकाव्य चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के दरबारी कवि कालिदास ने लिखी थी। कालिदास को भारत का शेक्सपियर कहा जाता है। हर्षचरित बाणभट्ट पृथ्वीराज रासो चंदबरदाई ने लिखी है। हर्षचरित किसने लिखी? बाणभट्ट ने। और चंदबरदाई जो है, जो पृथ्वीराज रासो है, वह लिखी है दोस्तों चंदबरदाई ने। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है सोलह नंबर। देखिए क्या है, सोने के सर्वाधिक सिक्के किस काल में जारी किए गए हैं? कुषाण काल में, गुप्त काल में, मौर्य काल में, हिंद यवन काल में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकेंड, गुप्त काल में। दोस्तों क्या है गुप्त काल, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे प्रश्न आपके सामने सत्रह नंबर है, निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक ने अपने सिक्कों पर अपने को वीणा बजाते हुए आकृति में अंकित करवाया है? चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, स्कंदगुप्त। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड, आपके सामने है समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त को सिक्कों पर वीणा वादन करते हुए दिखाया गया है। इसी ने, इसी से अनुमान लगाया जाता है दोस्तों कि समुद्रगुप्त था वह संगीत प्रेमी था, इसे कविराज भी कहा जाता है। अगला प्रश्न आपके सामने अठारह नंबर है, कौन सुमेलित नहीं है? बिल्कुल महासंधि विग्रहिका, महासंधि विग्रहिक युद्ध व शांति का मंत्री होता था। महादंडनायक जो था सेना का सर्वोच्च अधिकारी होता था और विनय स्थिति स्थापक धार्मिक मामलों का प्रमुख अधिकारी। महास्वपति गज सेना का अध्यक्ष। दोस्तों बस यही गलत है, जो महा अश्व अश्वपति है वह गज सेना का अध्यक्ष नहीं दोस्तों, अश्व सेना का अध्यक्ष होता था, अर्थात घोड़ों का अध्यक्ष यह होता था। अब अगला प्रश्न देखेंगे, उन्नीस नंबर है आपके सामने। कुछ विद्वानों के अनुसार कवि कालिदास किसके राजकवि थे? चंद्रगुप्त मौर्य के, समुद्रगुप्त के, चंद्रगुप्त द्वितीय, विक्रमादित्य के या हर्ष के? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, क्या हो जाएगा? चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य। देखिए दोस्तों, कालिदास संस्कृत भाषा के महान कवि और नाटककार थे। उन्होंने भारत की पौराणिक कथाओं और दर्शन को आधार बनाकर रचनाएं और उनकी रचनाओं में भारतीय जीवन और दर्शन के विविध रूप और मूल तत्व निरूपित किए हैं। कालिदास अपनी इन्हीं विशेषताओं के कारण राष्ट्र की समग्र राष्ट्रीय चेतना को स्वर देने वाले कवि भी माने जाते हैं दोस्तों, और कुछ विद्वान उन्हें राष्ट्रीय कवि का स्थान तक देते हैं।
अब हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं जो कि आपके सामने है बीस नंबर। चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपनी किस विजय की खुशी में चांदी के विशेष सिक्के जारी किए? तो फर्स्ट ऑप्शन है बाल्हीक प्रदेश को जीतने के बाद, सेकंड ऑप्शन है हुणों को परास्त करने के बाद, थर्ड ऑप्शन है शकों को पराजित करने के बाद, फोर्थ ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर निकल कर आ रहा है वह है दोस्तों थर्ड ऑप्शन। क्या है? थर्ड ऑप्शन है शकों को पराजित करने के बाद। देखिए चंद्रगुप्त द्वितीय ने शकों को पराजित करने के बाद विजय की खुशी में चांदी के विशेष सिक्के जारी किए थे। अब अपने पास जो दोस्तों प्रश्न है वह है इक्कीस नंबर है। क्या है? ट्वेंटी वन है। देखिए गुप्त काल की सोने की मुद्रा को क्या कहा जाता था? दीनार, कार्षापण, निष्क या काकनी? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा दीनार। तो दोस्तों करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? दीनार हो जाएगा। देखिए फर्स्ट ऑप्शन रहा। अब इसके बारे में थोड़ी सी और जानकारी लेते हैं। देखिए दीनार स्वर्ण का सिक्का जो प्राचीन समय में एशिया तथा यूरोप में प्रमुखता से चलता था। कहाँ कहाँ? एशिया और यूरोप में चलता था। ये गोल्डन का था। किसका था? सोने का था। अब अगला प्रश्न है अपने पास बाईस नंबर, बाल विवाह की प्रथा आरंभ हुई थी मौर्य काल में, कुषाण काल में, गुप्त काल में और हर्षवर्धन काल में। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका गुप्त काल में। देखिए दोस्तों गुप्त साम्राज्य का उदय तीसरी सदी के अंत में प्रयाग के निकट कौशाम्बी में हुआ। गुप्त कुषाणों के सामंत थे। इस वंश का आरंभिक राज्य उत्तर प्रदेश और बिहार में था। अब अगला प्रश्न देखते हैं तेईस नंबर। देखिए क्या है, निम्न में से कौन सा गुप्त वंश के पतन का कारण नहीं था? स्कंद गुप्त के बाद केंद्र की शक्तियों का दुर्बल होना यह दोस्तों कारण था। हूणों का आक्रमण यह भी कारण था। प्रांतीय शासकों का विद्रोह यह भी कारण था। सत्ता के नियंत्रण के लिए आंतरिक कलह दोस्तों यह रीजन नहीं था। अर्थात इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। देखिए जिस गुप्त वंश का सूरज कुशल व दृढ़ प्रशासन व्यवस्था के कारण उगा था वही प्रशासन इसके पतन का कारण भी बन गया। गुप्त शासनकाल में सामंती प्रथा वंशानुगत थी। राजतंत्र के विघटन ने सामंतों को भी अपनी अलग शासन व्यवस्था बनाने का कारण मिल जाता है। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों।
अगला प्रश्न आपके सामने है, वह है चौबीस नंबर। इसमें सूची फ़र्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। क्या करना है दोस्तों? इसे में सूची फ़र्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। देखिए, सूची फ़र्स्ट में है प्रशासकीय विभाजन, जैसे भुक्ति जिसे प्रांत कहते थे, विषय जिसे जिला कहते थे, नगर, ग्राम। और सूची सेकंड में प्रशासक, उपरिक, विषयपति, नगरपति, ग्रामिक। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वह हो जाएगा ऑप्शन फ़र्स्ट। देखिए कैसे आपको अभी एक्सप्लेन करते हैं। जैसे भुक्ति प्रांत है, इसका जो प्रशासक होता था वह उपरिक होता था। क्या होता था? उपरिक अर्थात एक लिखेंगे। और जो विषय जिला होता था, इसका होता था विषयपति अर्थात दो लिखेंगे। नगर का नगरपति तीन लिखेंगे और ग्राम का ग्रामिक अर्थात चार लिखेंगे। ये इसका सिस्टम रहा। अब प्रश्न आपके सामने है पच्चीस नंबर। क्या है? पच्चीस नंबर। अजंता कलाकृतियां किससे संबंधित हैं? हड़प्पा काल से, मौर्य काल से, बुद्ध काल से या गुप्त काल से? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर्थ, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, गुप्त काल से। देखिए दोस्तों, अजंता कलाकृतियां गुप्त काल से संबंधित हैं। अजंता की गुफाएं बौद्ध धर्म द्वारा प्रेरित हैं। इसमें बौद्ध धर्म से संबंधित जातक कथाओं का चित्रण है। यह महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व से सातवीं शताब्दी ईस्वी तक की गई हैं। अजंता में निर्मित कुल उनतीस गुफाओं में वर्तमान में केवल छह ही गुफा संख्या एक, दो, नौ, दस, सोलह, सत्रह शेष बची हैं। छह गुफाएं बची हैं, संख्या मैंने दोस्तों आपको बता दी है। एक है, दो है, नौ है, दस है, सोलह, सत्रह। इन गुफाओं में गुफा संख्या सोलह एवं सत्रह ही गुप्तकालीन है। अजंता गुफाएं वर्ष उन्नीस सौ तिरासी से यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल की सूची में शामिल कर ली गई हैं। अब आगे प्रश्न देखते हैं जो आपके सामने 26 नंबर है। गुप्त काल के सर्वाधिक लोकप्रिय देवता कौन थे? शिव, विष्णु, बुद्ध, सूर्य। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड विष्णु। देखिए, गुप्त काल के सर्वाधिक लोकप्रिय देवता विष्णु माने जाते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 27 है। सारनाथ के धमेक स्तूप का निर्माण किस काल में हुआ? मौर्य, कुषाण, शुंग और गुप्त। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन फोर्थ, गुप्त। देखिए, धामेक या धामेख स्तूप एक वृहद स्तूप है और उत्तर प्रदेश में वाराणसी के निकट सारनाथ में स्थित है। यह वाराणसी से तेरह किलोमीटर दूर है। धामेक स्तूप का निर्माण 500 ईस्वी में मौर्य साम्राज्य के सम्राट अशोक द्वारा दो सौ उनचास ईसा पूर्व में बनवाए गए एक पूर्व स्तूप के स्थान पर किया गया था। अब अगला प्रश्न आपके सामने है, वह 28 नंबर है। गुप्त वंश ने खाली स्थान अवधि में शासन किया, अर्थात इनकी टाइमिंग क्या था, इन्होंने कितने काल तक, कितने समय तक, कितने से कितने टाइम पीरियड इन्होंने राज्य किया था। देखेंगे 319 से 500 ईस्वी, 319 से 371 और 325 से 375, पाँच सौ छाछठ से पाँच सौ सत्तानवे। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट 319 से 500 ईस्वी तक। देखिए, मौर्य वंश के पतन के पश्चात नष्ट हुई राजनीतिक एकता को पुनः स्थापित करने का श्रेय गुप्त वंश को है। गुप्त साम्राज्य की नींव तीसरी शताब्दी के चौथे चौथे दशक में तथा उत्थान चौथी शताब्दी की शुरुआत में हुआ। गुप्त वंश का प्रारंभिक राज्य आधुनिक उत्तर प्रदेश और बिहार में था। अब आगे हम लोग देखेंगे प्रश्न नंबर उनतीस। देखिए क्या है दोस्तों, वर्तमान गणित में दशमलव प्रणाली आविष्कार का श्रेय निम्न में से किस युग को है? जो आप पॉइंट लगाते दशमलव लगाते उसकी बात हो रही। कुषाण युग को, गुप्त युग को, मौर्य युग को और वर्धन युग को। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका गुप्त युग को। किसको दोस्तों? गुप्त युग को। अब अगला प्रश्न देखते हैं, तीस नंबर आपके सामने है। सुदर्शन झील जिरा का निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य के सौराष्ट्र प्रांत के गवर्नर पुष्पगुप्त ने करवाया था, जिसका निर्माण दोस्तों यहाँ पर है, जिरा का निर्माण नहीं है, तथा जिसकी मरम्मत पहली बार शक शासक रुद्रदमन में करवाई थी। कि दूसरी बार मरम्मत किसने करवाई थी? फर्स्ट टाइम किसने ठीक करवा दिया? रुद्रदमन ने या दामन ने। अब बताइए दूसरी बार किसने करवाया था? समुद्रगुप्त ने, स्कंदगुप्त ने, चंद्रगुप्त द्वितीय ने, कुमार गुप्त ने। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड, स्कंदगुप्त ने। स्कंदगुप्त के जूनागढ़ अभिलेख अभिलेख से अत्यधिक वर्षा से झील का बांध टूट गया। सौराष्ट्र के प्रांतीय शासक पर्णदत्त के पुत्र चक्रपालित ने झील की मरम्मत कराई। नोट, पुनर्निर्माण की प्रक्रिया रुद्रदामन द्वारा सुविशाख के माध्यम से की गई है।
अब आपके सामने प्रश्न है दोस्तों थर्टी वन नंबर, क्या है? इकतीस नंबर प्रश्न आप लोग देख पा रहे होंगे। देखिए दोस्तों क्या है, गुप्त राजवंश किस लिए प्रसिद्ध था? कला एवं स्थापत्य के लिए, सेकंड ऑप्शन है साम्राज्यवाद के लिए, थर्ड ऑप्शन है राजस्व एवं भूमि कर के लिए, फोर्थ ऑप्शन है साहित्यिक कार्यों का संरक्षण के लिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, कला एवं स्थापत्य के लिए। देखिए गुप्त राजवंश अपनी कला एवं स्थापत्य कला के लिए प्रसिद्ध था। चंद्रगुप्त द्वितीय का काल कला साहित्य का स्वर्ण युग कहा जाता है। किसका? चंद्रगुप्त द्वितीय के टाइम पीरियड को। उसके दरबार में विद्वानों एवं कलाकारों को आश्रय प्राप्त था। अब अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे, वह है दोस्तों थर्टी टू नंबर। चंद्रगुप्त द्वितीय ने विक्रमादित्य की उपाधि कब धारण की थी? फर्स्ट ऑप्शन है शकों का उन्मूलन करने के बाद, सेकंड ऑप्शन है गुप्त सिंहासन पर बैठने के बाद, और थर्ड ऑप्शन है चांदी के सिक्के जारी करने पर, और फोर्थ ऑप्शन है उपयुक्त सभी। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, शकों का उन्मूलन उन्मूलन करने के बाद। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न आपके सामने है तैंतीस नंबर। देखिए क्या है, गुप्त काल को प्राचीन भारत का क्लासिकल युग क्यों कहा जाता है? ऑप्शन फर्स्ट है व्यापार में अभूतपूर्व प्रगति के कारण, सेकंड ऑप्शन है कला व साहित्य के क्षेत्र के अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंचने के कारण, थर्ड ऑप्शन है प्रचुर मात्रा में स्वर्ण सिक्के चलाए जाने के कारण, फोर्थ ऑप्शन है उपयुक्त सभी कारण। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका सेकंड ऑप्शन, कला व साहित्य के क्षेत्र के अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंचने के कारण। क्लासिकल युग भी दोस्तों इसी को कहते थे। अब आगे बढ़ते हैं, आगे जो आपके सामने प्रश्न है वह है थर्टी फोर नंबर, चौंतीस नंबर। अजंता गुफाओं की शरीकी या जैसी गुफाएं मध्य प्रदेश में कहाँ है? बाघ या धार में, उदयगिरी विदिशा में, मांडू या कहीं नहीं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। क्या हो जाएगा? ऑप्शन फर्स्ट क्लियर हो जाएगा। देखिए दोस्तों, मध्य प्रदेश में गुफाओं का एक ऐसा समूह है जो हूबहू अर्थात एकदम वैसा अजंता एलोरा की तरह ही दिखाई देता है और उतने ही महत्व का भी है। अर्थात जैसी अजंता एलोरा की है वैसे ही सेम यहाँ पर भी ऐसे ही सेम समूह है। अब आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आपके सामने पैंतीस नंबर। देखिए क्या है, कालिदास की किस कृति की गिनती विश्व की सौ प्रसिद्ध साहित्यिक कृतियों में होती है? ऋतुसंहार, मेघदूतम, अभिज्ञान शाकुंतलम, कुमार संभव। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड हो जाएगा, अभिज्ञान शाकुंतलम। देखिए दोस्तों, अभिज्ञान शाकुंतलम महाकवि कालिदास का विश्वविख्यात नाटक है, जिसका अनुवाद प्रायः सभी विदेशी भाषाओं में हो चुका है। अब आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है छत्तीस नंबर, जिसमें सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। देखिए दोस्तों क्या है, इसको समझते हैं। सूची फर्स्ट में रचनाकार हैं और सूची सेकंड में उनकी कुछ रचनाएं दी गई हैं, जैसे आर्यभट्ट, धन्वंतरी, ब्रह्मगुप्त, वराह मिहिर। रचना है आर्यभट्टी, नवनीत कम, ब्रह्म स्फुट सिद्धांत, पंच सिद्धांतक। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। अब चलिए आपको हम बताते हैं, इसमें एक्सप्लेन करते हैं। देखिए दोस्तों, जो आर्यभट्ट है, इनकी जो रचना थी वह आर्यभट्टी थी, तो आप एक लिख सकते हैं। धन्वंतरी हैं जिनका संबंध चिकित्सा से था, अर्थात ये एक डॉक्टर थे, चिकित्सक थे। तो इनकी जो रचना है वह नवनीत कम है, अर्थात दो लिख सकते हैं। इसका ब्रह्मगुप्त की बात करें तो इनकी जो रचना थी ब्रह्म स्फुट सिद्धांत थी, अर्थात आप यहाँ पर तीन लिख सकते हैं। वराह मिहिर की जो रचना थी वह पंच सिद्धांतक थी, यह आप चार लिख सकते हैं, अर्थात सभी के सामने सभी करेक्ट एकदम दोस्तों दिए गए हैं। क्या है, सारे के सारे एक दूसरे के सामने हैं और सब के सब सही हैं। अब दोस्तों हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने थर्टी सेवन नंबर, सैंतीस नंबर। रेशम बुनकरों की श्रेणी की जानकारी निम्नलिखित किस शिलालेख से मिलती है? फर्स्ट ऑप्शन है दसपुर शिलालेख से, सेकंड ऑप्शन है प्रयाग प्रशस्ति से, थर्ड ऑप्शन है अरुण शिलालेख से, फोर्थ ऑप्शन है हाथी गुम्फा शिलालेख से। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट दसपुर शिलालेख से। देखिए, गुप्त सम्राट कुमार गुप्त द्वितीय के शासनकाल का एक प्रसिद्ध अभिलेख मंदसौर से प्राप्त हुआ था। कहाँ से प्राप्त हुआ था? मंदसौर से प्राप्त हुआ था, जिसमें लाट देश के रेशम के व्यापारियों का दंसपुर में आकर बस जाने का वर्णन है। अब आगे बढ़ते हैं।
अगला जो प्रश्न है आपके सामने अड़तीस नंबर है। गुप्त वंश का वह राजा कौन था जिसे हूणों को भारत पर आक्रमण करने से रोका? फर्स्ट ऑप्शन है कुमार गुप्त, सेकंड है समुद्रगुप्त, थर्ड है स्कंदगुप्त और फोर्थ है चंद्रगुप्त। करेक्ट आंसर हो जाएगा स्कंदगुप्त। क्या हो जाएगा? स्कंदगुप्त इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए, हूणों का आक्रमण गुप्त वंश के अंतिम महत्वपूर्ण शासक स्कंदगुप्त के शासनकाल के दौरान हुआ था। इस युद्ध में स्कंदगुप्त ने हूणों को पराजित किया था। भीतरी अभिलेख के आठवें श्लोक में हूणों के साथ युद्ध होने का उल्लेख मिलता है। हूणों को परास्त करने के उपलक्ष्य में स्कंदगुप्त ने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। किसकी उपाधि धारण की थी? विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। अब अपने पास जो प्रश्न है वह है थर्टी नाइन नंबर अर्थात उनतालीस नंबर। मंदिर निर्माण कला का जन्म सर्वप्रथम कब हुआ था? मंदिर निर्माण कला का जन्म सर्वप्रथम कब हुआ था? मौर्य काल में, गुप्त काल में, कुषाण काल में, सैंधव काल में। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन सेकंड, गुप्त काल में। मंदिरों का जो निर्माण कला का जन्म है वह सर्वप्रथम गुप्त काल में हुआ था। कब हुआ था? गुप्त काल में दोस्तों हुआ था। अब देखेंगे हम लोग प्रश्न नंबर, जैसा कि आपके सामने है चालीस नंबर। प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख का लेखक हर्षेण किस शासक का दरबारी कवि था? प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख का लेखक हर्षेण किस शासक का दरबारी कवि था? समुद्रगुप्त, अशोक, कनिष्क और चंद्रगुप्त द्वितीय। बताइए दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट समुद्रगुप्त। क्या हो जाएगा? समुद्रगुप्त क्लियर है। देखिए, हर्षेण चौथी शताब्दी के संस्कृत कवि और मंत्री थे। वे समुद्रगुप्त की राज्यसभा के महत्वपूर्ण सभासद थे। 345 ईस्वी में रचित उनकी सर्वाधिक प्रसिद्ध कृति प्रयाग प्रशस्ति है। कौन सी है? प्रयाग प्रशस्ति है, जिसमें समुद्रगुप्त की वीरता का वर्णन है। ये एक महान कवि थे। क्या थे ये दोस्तों? एक महान कवि थे। और दोस्तों आपको हम बता दें कि इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वह है समुद्रगुप्त।
यह सीरीज़ दोस्तों सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। यह फ़र्स्ट सीरीज़ है गुप्तकालीन सभ्यता एवं संस्कृति पर आधारित। बहुत जल्दी आपको सेकंड सीरीज़ भी मिल जाएगी। ये स्पेशली फॉर यूपी पेट के लिए भी है, UP triple S C, super TET, P T, T T और ssc ccgl तक के एग्जाम्स के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है। फटाफट इस क्लास को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों JAI HIND, जय भारत।